क्या OnePlus Nord C4 25,000 रुपए में लेने के लिए बेस्ट फोन है? इस फोन का कामरा अच्छा भी है या नहीं? और क्या यह फोन Vivo T3 से बेटर है? इन सभी प्रश्णों का उत्तर हम आज देंगे इस OnePlus Nord C4 के रिव्यू में जब आप इस फोन को डबे से बाहर निकालेोंगे तो आपको हाथ में हलका सा भारी फील होगा क्योंकि इसकी बैटरी काफी जारा बड़ी है लेकिन इत्री बड़ी बैटरी होने के बाद भी आब इस फोन को एक हाथ से आराम से यूज़ कर सकते हो इस phone के sides बिलकुली flat है इसकी वरे से इसकी हाथ में करेब बहुर अच्छी बनती है लेकिन फिर भी back पे हलका सा curve है जो बहुर अच्छा लगता है हाँ इसकी back plastic की बनी विया और कोई भी texture नहीं है इसके back के उपर इसकी वरे से अगर आप इसको बिना cover की use करोगे तो fingerprint थोड़े बहुत आराते हैं इसके back पे लेकिन इसकी color की वरे से fingerprint उतने जारा दिखते नहीं है phone के right side में है volume button और उसके नीचे है power button और इन दोनों की quality बहुत बढ़ी है और दबाने पे बहुत solid आवाज आती है लेकिन क्योंकि मैंने iPhone से इस phone के उपर shift हुआ है तो इसके button थोड़े से पतले लगते हैं अगर आप लगातार 10-12 बार दबाओ गिरे इनके button को तो आपके अंगूटे पे हलका सा निशान पढ़ जाएगा जो चीज इस phone के बारे में अच्छी लगी वो है इसके speakers, dual speakers है इसके अंदर और इस rate पे जितने भी phone आते है ना उनका पहला speaker तो नीचे होता है लेकिन जो दूसरा speaker होता है वो earpiece के अंदर होता है लेकिन इस phone के अंदर इसका पहला speaker तो नीचे ही है लेकिन जो दूसरा speaker है उसके लिए dedicated grill दीवी है इसकी वारे से loudness बहुर अच्छी आती है speaker के अंदर अगर आप भी मेरी तरह नहाते वे गाने सुनते हो ना तो इस phone से गाने सुनने में आपको मज़ा आ जाएगा हाइस के नीचे वाले speaker से जाधा आवाज आती है around 60% और उपर वाले से around 40% लेकिन इस state पे आप कोई भी phone लोगे न तो उन सब में यही सीन होता है बलकि हमने जब 31,000 रुपीज का Samsung A35 भी टेस्ट किया था ना उसकी तो 75 से 80% volume नीचे वाले speaker से आती थी और जो चीज नहीं अच्छी लगी इस phone के बारे में वो है इसकी mic quality चाहे आप videos मनाओ चाहे आप phone पे बात करो इसकी mic quality बिल्कूल भी अच्छी नहीं लगती और जो 15,000 रुपे के phone भी होते है ना उन phones की भी इससे अच्छी mic quality होती है इस phone के अंदर iPhone की तरह face ID तो है लेकिन इसकी face ID हलकी सी slow feel होती है इसते पहले हमने Vivo T3 यूज किया था और उसका face unlock तो अलगी level पे है Vivo T3 का face unlock तो इतना fast था कि आपको lock screen दिखती नहीं थी सीधा home screen पे आते थे लेकिन इस phone के face unlock के अंदर आपको एका second के लिए lock screen दिखती है उसके बाद ये phone unlock होता है और इस phone का जो fingerprint scanner है वो काफी जारा अच्छा है और face unlock से काफी जारा fast है और हर बार खुल जाता है तो एकदम बड़िया quality का fingerprint scanner है लेकिन जिर्फ एक कमी है जिसमें थोड़ी सी improvement हो सकती थी कि इसका fingerprint scanner काफी जारा नीचे है डिस्प्ले में अगर वो थोड़ा सा और उपर होता ना तो मज़ा आ जाता और alert slider जो OnePlus की पहचान है वो आपको इस phone के अंदर नहीं मिलने वाला लेकिन इस phone की vibration बहुत solid है आप phone को lock unlock करोगे आ फिर typing भी करोगे न तो एकदम बड़िया vibration आती है इसके अंदर अधरी colors बहुत बढ़ी आते हैं जैकिन OnePlus के अंदर ना color थोड़े से boosted होते हैं थोड़े जारा पंची आते हैं तो movies, web series और normal YouTube वीडियो वगएरा देखने में भी OnePlus हलका सा बढ़ी आ है और brightness भी इस OnePlus Nord C4 की बहुत बढ़ी आ है चाहे आप इसे घर के अंदर यूज करो चाहे घर के बार आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी brightness के शेत्र में शेत्र वह और refresh rate भी इस phone का बहुत अच्छा है और बहुत स्मूध है और मैंने इसके refresh rate को आटोमाटिक पर नीचे करता रहता है ताकि एक दम best battery life निकाल के दे और अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं आई एक बार भी असानी लगा कि कहीं पर phone अटक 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 रहा है एक दम मखन चलता है यह phone और इसके अंदर always on display भी है जो बहुत बढ़िया है और उसके अंदर आपको बहुत सारे options भी मिलते हैं अपने यह साब से अलग-अलग always on display लगाने की customize करने के लिए अभी तक इस phone के बा बाइस के HDR वीडियो के साथ कि जैसे अब HDR वीडियो चलाओगे न तो पूरी display हलकी सी yellow हो जाती है यह चीज आपको पता नहीं camera के उपर दिखेगी या नहीं दिखेगी लेकिन यह हर बार हुआ है हाई यह चीज भी एक software update से ठीक करी जा सकती है लेकिन यह भी बहुत चोटी चीज है और इन चोटी-चोटी बातों से किसको फरक पड़ता है बेटा पापा कल आ वर्मा अंटी के साथ समोसे खा रहे थे ना बताओ बेटा चोटी-चोटी बात ही तो मेन होती है बस मम्मी को मत बताना और SIM slot इस फोन का hybrid है तो आपका पूरा-पूरा option में लगा चाहे आ और अगर दूसरा SIM भी उज़ करना है तो वो E-SIM भी तरह यूज़ करना पड़ता है नेटवर्क्स बहुत अच्छे आते हैं इस फोन के अंदर और 5G भी एकदम बढ़िया से जलता है बिना किसी रुकावट के और जब आप call के दोरान इस फोन को अपने कान पे लगाओग और अगर आप गेमर शेमर हो तो इसके अंदर BGMI आप स्मूद प्लस एक्स्ट्रीम पे खेल पाओगे और मज़ेगी बात यह है कि आप HDR प्लस एक्स्ट्रीम के अंदर भी खेल सकते हो इसके अंदर BGMI तो BGMI इस फोन के लिए बहुत ही बड़िया तरीके से अप्टिमाइ इस फोन के डब्बे के अंदर भी आपको कवी सारी इंटरस्टिंग चीज़े मिलती है तो अगर स्पेशल चीज़े दे ही रहो भाई तो कम से कम अच्छे से तो दो और बैटरी इस फोन की बहुत ज़्यादा बढ़िया है और जितना हमने इसे टेस्ट किया तो ये एक दिन और सोचल मीडिया बगरा चलाते हो ना तो दिन के एंड में भी आपके बास 15-20% बैटरी बची होगी और इतनी बड़ी बैटरी होने के वरस से ये हाक में हलका सा भारी फील होता है लेगिन इस चीज़ की आरत आपको 2-4 दिन के अंदर पढ़ जाएगी और इस रेट के अं परसेंट 29 मिनिट्स के अंदर चार्ज कर देगा और जब हमने भी इसे टेस्ट किया ना भाई तो 0-100% ये सच में 30 मिनिट्स के अंदर अंदर हो गया जो बहुत कमाल की चीज़ है और इस फोन के डबे के अंदर ही आपको चार्जर के साथ एक कवर भी मिलता है हमने इस फोन को ब्लैक कलर में लिया है तो हमें ब्लैक कलर का कवर मिला है और ये कवर ऐसा है कि इस फोन को लेने के बाद आपको मार्केट से लाके कोई अलग से कवर नहीं लेना पड़ेगा क्योंकि ये कोई सस्ता सा प्लास्टिक का कवर नहीं है जो एक डे डोमेने के अंदर पीला हो लिए है कि इसके अंदर फाल्टू के अपस बिल्कुल भी नहीं है मुस्ली गूगल के अपस है और बस एक नेट्फिक्स का अप हमको मिला जब हमने इसे अन किया था लेकिन पता नहीं क्यों पाच्छे गंटे बाद अपने आप इसने तीन बच्चों वाली गेम डाउलोड कर ली इसमें टाइले मैच करते हैं और बबल फोड़ते हैं और एट्स इस फोन के अंदर बिल्कुल भी नहीं आती और फाल्तु भी नोटिफिकेरिंज भी नहीं आती और लेटेस्ट एंडरोड 14 के साथ तो आता ही है फोन और साथ में वनप्लस ने प्रॉमिस भी किया है कि अगले दो साल तक आपको इसके अंदर एंडरोड अप्डेट्स मिलती रहेंगी ताकि आपको एकदम लेटेस्ट फीचर्स मिलते रहें जो कम से कम दिन में 100-200 बार तो यूज होनी है वो काफी जारा बेटर होनी चाहिए थी और अब आ जाते हैं इस फोन के कैमेरे के उपर देखने से तो आपको लग रहा होगा कि इसके अंदर 3 कैमेरे हैं लेकिन यह जो तीसरा गोल आए न यह एक्चुली में फ्लैश है में लेंस इसका 50 Mbps का है जो बहुत बढ़ी है फोटोस कीचता है और डिटेल्स भी इसकी फोटो के अंदर बहुत बढ़ी आती है मेरे लेंस से अल्टरावेट कैमेरे जब आप शिफ्ट करोगे तो फोटोस के अंदर कलर शिफ्ट काफी जारा आता है जो कोई अच्छी बात नहीं है और 8 Mbps का अल्टरावेट कैमेरे होने के बाद भी ऐसा लगता है कि यह 5 Mbps का है क्योंकि अल्टरावेट फोटोस के अंदर डीटेल्स काफी कम आती है और सेल्फी जारा आती है डीटेल्स तो बहुत बढ़ी आती है लेकिन स्किन टोंस के साथ फिर से वही है कभी अच्छे से लेता है तो कभी अच्छे से नहीं ले पाता 25,000 रुपे में यह काफी अच्छा फोन है लेकिन पॉर्फेक्ट नहीं है और आपको यह फोन लेना चाहिए या फिर विवो टी थरी वो जानने के लिए सब्सक्राइब कर दो क्योंकि अगली वीडियो वही आने वाली है